हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome to Umang tutorial. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे छत्तीसगढ़ की भूगर्भिक संरचना के बारे में। छत्तीसगढ़ में कौन-कौन से प्रकार की चट्टानें कहां-कहां पाई जाती हैं, इन चट्टानों में कौन-कौन से खनिज पाए जाते हैं, साथ ही ये जानेंगे कि इनका विस्तार किस प्रकार से है, चट्टानों का वर्गीकरण भी हम लोग समझेंगे। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले समझते हैं छत्तीसगढ़ में भूगर्भिक संरचना। भूगर्भ अर्थात भूमि के गर्भ में जो भी संरचना विद्यमान होती है उसे भूगर्भिक संरचना कहा जाता है। तो डेफिनेशन अगर हम लोग समझें, किसी क्षेत्र में भूमि के गर्भ में स्थित विशिष्ट संरचना को भूगर्भिक संरचना कहा जाता है, जिसका निर्माण विभिन्न शैल समूह के योगदान से होता है। किसी भी राज्य की भूगर्भिक संरचना के अध्ययन के द्वारा उस राज्य के विभिन्न भागों में मिलने वाली चट्टानों की प्रकृति एवं उसके स्वरूप की जानकारी प्राप्त होती है। याद रखिएगा, भूगर्भिक संरचना से ही हमको पता चलता है कि भूमि के गर्भ में कौन से प्रकार की चट्टानें विद्यमान हैं। इन चट्टानों से हमको क्या प्राप्त होगा, तो इन चट्टानों से हमको दो चीज मिलेगी। एक मिलेगा चट्टानों से खनिज और दूसरा चीज मिलेगा इन्हीं चट्टानों के अपक्षय अपरदन से मृदा का या मिट्टी का निर्माण होगा, जिससे डिसाइड होगा कि हमारे पर्टिकुलर उस राज्य में किस प्रकार की मिट्टियां विद्यमान हैं। वो डिसाइड कौन करेगा, चट्टान करेगा। ठीक है, भूगर्भिक संरचना का प्रभाव धरातलीय स्वरूपों के साथ साथ भूमि की प्रकृति, मृदा के प्रकार, खनिज पदार्थों की उपलब्धता एवं कृषि योग्य भूमि की गुणवत्ता पर भी पड़ता है तथा इन्हीं शैल समूहों के आधार पर सतही विविधता जैसे सतही मिट्टी, खनिज तत्वों की उपलब्धता, वनों की विविधता एवं कृषि योग्य भूमि का भी निर्धारण होता है। क्लियर है? छत्तीसगढ़ की भूगर्भिक संरचना में प्राचीनतम और नवीनतम दोनों प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। छत्तीसगढ़ की जो भूगर्भिक संरचना है उसमें सबसे प्राचीनतम से लेकर सबसे नवीनतम दोनों प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। क्योंकि छत्तीसगढ़ क्या है, भारत का हिस्सा है और भारत गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। ठीक है, तो गोंडवाना लैंड के भारतीय प्लेट का हिस्सा होने के कारण यहाँ पे प्राचीनतम और नवीनतम दोनों प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं छत्तीसगढ़ में। आपको ये पता होगा प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो है, इस एनिमेशन के माध्यम से आपको ये चीज़ दिखाने का प्रयास किया जा रहा है कि किस प्रकार से प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी काम करती थी और जो महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत है, ठीक है, ये विस्थापन के सिद्धांत के द्वारा अभी वर्तमान में जो हमारी महाद्वीपों की जो सात महाद्वीप हैं उनकी स्थिति पहले ऐसी नहीं थी। ये पहले पेंजिया के रूप में थे, ठीक है, बीच में एक समुद्र आया जो पैंथालासा है, इंडियन geography वर्ल्ड geography में जो चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं, इस पेंजिया का क्या हुआ, विस्थापन होना प्रारंभ हुआ, जो महाद्वीप है उनका विभाजन हुआ और प्लेट जो है एक दूसरे से दूर हटने लगी, एक दूसरे से टकराने लगी। और वर्तमान का जो भारत है वो याद रखिएगा गोंडवाना लैंड का हिस्सा हुआ करता था, अंगारा लैंड, गोंडवाना लैंड। तो ये भारत आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ से ऊपर की ओर ऐसे जाते हुए ये जा रहा है और ये मिल जाएगा किसमें, आपकी यूरेशियन प्लेट से, और फॉर्मेशन होगा हिमालय का। क्लियर है? तो इस प्रकार से ये जो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है, इसी के आधार पर हम लोग बोल सकते हैं कि भारत में या छत्तीसगढ़ में सभी प्रकार की आपकी प्राचीनतम से लेकर नवीनतम चट्टानें पाई जाती हैं। क्लियर है?
अब जो भूगर्भिक संरचना होती है, भूमि के गर्भ के बाद जो बाहरी संरचना अगर हम लोग देखें तो बाहरी संरचना तीन टाइप के हमको मिलती हैं। भू के गर्भ में भी जाएंगे, पहले बाहरी संरचना देख लेते हैं। तो बाहरी संरचना हमको तीन टाइप की मिलती है। कौन कौन सी? एक मिलता है पर्वत, दूसरा मिलता है पठार, ठीक है, और तीसरा मिलता है मैदान। तीनों चीज क्या होती है उसको समझेंगे। और ये तीनों डिसाइड कौन करता है कि कौन सा पर्वत है, कौन सा पठार है, कौन सा मैदान है, तो हम लोग ये इसको डिसाइड करते हैं समुद्र की सतह से, ठीक है। समुद्र की सतह से एक पर्टिकुलर हाइट की ऊंचाई को मैदान कहा जाता है, उससे और ऊपर को पठार, और जिसमें शीर्ष होती है या चोटी होती है उसे पर्वत। तो एक एक को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पर्वत क्या होते हैं, माउंटेन्स। देखिए पर्वत का डेफिनेशन अगर देखें तो पर्वत का शिखर छोटा तथा आधार क्या होता है, चौड़ा होता है। यह आसपास के क्षेत्र से बहुत ऊंचा होता है। पर्वत निकटवर्ती क्षेत्रों की तुलना में 1000 मीटर या उससे भी क्या होते हैं, अधिक ऊंचाई वाले होते हैं। निकटवर्ती क्षेत्र की तुलना में, जैसे यहाँ एक क्षेत्र है, इस क्षेत्र से इसका हाइट जो है वो 1000 मीटर या उससे अधिक ऊंचाई होगा, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, पर्वत। जिनकी ऊंचाई 1000 मीटर से कम होती है वे पहाड़ी कहलाते हैं। याद रखिएगा, ऐसा नहीं है कि अगर उसमें शिखर होता है, चोटी होती है, आधार चौड़ा है और एक शिखर है छोटा सा, ठीक है, तो याद रखिएगा वो पर्वत या पहाड़ी की ही श्रेणी में आएंगे। अगर ऊंचाई 1000 मीटर से कम है तो उसको हम लोग पहाड़ी का नाम देते हैं, और 1000 मीटर से अधिक है तो उसको पर्वत या फिर माउंटेन बोलते हैं। तो ये एक हमारी स्थलाकृति हो गई पर्वत। दूसरा समझते हैं पठार क्या होता है, प्लेटू जिसको कहा जाता है। तो पठार जो है ये भी हाइटेड रहता है, लेकिन ऊपर में इसकी चोटी या शिखर नहीं होता, बल्कि सपाट भूमि होती है। तो पठार उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है। यह आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है तथा ऊपरी भाग मेज के समान सप-, सपाट होता है। आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे ये अपने आसपास के क्षेत्र से हाइटेड है, लेकिन ऊपर में क्या है, ये भी ऊपर में समतल है, सपाट भूमि है, ठीक है। किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे होते हैं जिनकी ढाल क्या होती है, खड़ी होती है एकदम। ये आप देखेंगे तो खड़ी ढाल वाले हैं, ये क्या कहलाते हैं, पठार, ठीक है। पठार की ऊंचाई प्रायः कुछ सौ मीटर से लेकर कई हजार मीटर तक हो सकती है। जैसे तिब्बत का पठार है तो उसको संसार का छत भी कहा जाता है, उसकी हाइट 5000 मीटर है। तो इस प्रकार से इसकी जो ऊंचाई होगी पठार की, आप फिक्स नहीं बोल सकते कि वो 100 मीटर में ही होगा, वो 1000 मीटर में भी जा सकता है। जैसे प्रायद्वीपीय भारत का जो पठार है, इसकी एवरेज ऊंचाई कितनी है, तो 300 से लेके 900 मीटर एवरेज ऊंचाई, एवरेज की हम लोग बात कर रहे हैं। तो ये प्रायद्वीपीय भारत के पठार की एवरेज ऊंचाई है। दो टर्म हम लोगों ने समझा, एक समझा पर्वत, दूसरा समझा पठार। तीसरा जो टर्म है हमारा स्थलाकृति में वो है मैदान। मैदान क्या होते हैं, तो मैदान अपने निकटवर्ती जो समुद्री सतह है वहां से 160 मीटर से ऊंचे पाए जाते हैं। 160 मीटर या उससे अधिक ऊंचाई में जब पाए जाते हैं समतल में, समुद्री सतह से समतल, तो वो मैदान कहलाते हैं। कम ढाल होने के कारण क्षेत्र, इन क्षेत्रों में नदियों का प्रवाह क्या हो जाता है, मंद हो जाता है और सागर की ओर बढ़ते जाने पर इनके ढलानों में क्रमशः कमी होती जाती है और धीरे धीरे एक स्थिति ऐसा आता है कि समुद्र सतह से मिल जाती हैं। क्लियर है? ये स्थलाकृति हो गई। अब जो हम लोग जान रहे हैं भूगर्भिक संरचना, भूमि के गर्भ में क्या होता है, तो देखिए हम लोग का जो पृथ्वी है, पृथ्वी में अलग अलग लेयर पाई जाती हैं। सबसे अंदर का जो लेयर रहता है उसको कहा जाता है इनर कोर। ये ठोस होता है, याद रखिएगा। कोर देखिए इसको तीन भागों में हम लोग बांट सकते हैं। तीन भाग में बांटेंगे, बीच वाले को कहा जाता है कोर, उसके इन दोनों के बीच में इसको कहा जाता है मेंटल, ठीक है, इसको कहा जाता है क्या, क्रस्ट। हिंदी में कहें तो भूपरपट्टी, मेंटल और कोर। जो भूपरपट्टी है इसी के ऊपर आपके कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हैं, ओशनिक क्रस्ट हैं, लिथोस्फीयर है, ठीक है। लेकिन आपका जो अपर मेंटल, लोअर मेंटल, ये जितने आप मेंटल देख रहे हैं ये सब क्या है, तप्त लावा है। पृथ्वी के अंदर भी क्या है, लावा है, जो लावा आपके ज्वालामुखी के उद्गार से निकलता है। तो मेंटल में क्या है, तप्त लावा है जो लिक्विड फॉर्म में है, और बाहरी लेयर क्या है, तो बाहरी लेयर जो भूपरपट्टी है वो लावा के ठंडे होके जमने के कारण बना है। इसी के ऊपर आपके समुद्र हैं, इसी के ऊपर हमारे महाद्वीप है, ठीक है। तो अलग अलग लेयरिंग होती है, जैसे inner core, outer core, lower mantle, upper mantle, asthenosphere, lithosphere, continental crust और ओसेनिक क्रस्ट। मतलब जिसमें समुद्र है वो वाला क्रस्ट है आपका भूपरपट्टी। समुद्र का पानी जो है वो जमीन के अंदर में नहीं है, वो एक लेयर के ऊपर है, ठीक है। तो ये हमारी भूगर्भ की संरचना है। अब इस भूगर्भ की संरचना से हमको क्या ज्ञात होता है, तो याद रखिएगा इससे हमको पता चलता है भूमि के अंदर कौन-कौन से प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। चट्टान को अगर हम लोग समझें, चट्टान क्या है, तो यह एक या एक से अधिक खनिजों से निर्मित ठोस पदार्थ है, ठीक है। एक या एक से अधिक खनिज से निर्मित क्या ठोस पदार्थ को हम लोग क्या बोलते हैं, चट्टान या फिर रॉक बोलते हैं। और चट्टानों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, study of rock is known as petrology. ये एग्जाम में पूछा गया सवाल है। पेट्रोलॉजी किसका अध्ययन है, तो चट्टानों का अध्ययन है। क्लियर है। अब जो चट्टान है इसके अलग-अलग प्रोसेस हैं, इसको बोला जाता है रॉक साइकिल। आगे हम लोग और डिस्कस करेंगे रॉक साइकिल के बारे में। रॉक साइकिल या फिर चट्टान चक्र जो है वो क्या होता है, तो देखिए आपका जो ज्वालामुखी होता है, ज्वालामुखी उद्गार के समय जो तप्त लावा है, तप्त लावा या जो यहाँ का गर्म द्रव है वो अगर अंदर में, भूमि के अंदर अगर ठंडा हो जाता है, रुक कर ठंडा हो जाता है, तो वो आग्नेय चट्टानें कहलाती हैं। अगर वो भूमि के बाहर निकल जाती हैं, उसका जो लावा है, उसका मैग्मा है, वो बाहर निकल जाता है, तो वो बेसाल्ट चट्टानें कहलाती हैं। ये याद रखिएगा। है दोनों ही किससे निर्मित, लावा से निर्मित। लेकिन लावा जब भूमि के अंदर ठंडा होता है तो वो कहलाती हैं क्या, आग्नेय।
और अगर वो भूमि के बाहर ठंडी होती हैं आकर तो वो कहलाती हैं बेसाल्ट चट्टानें। दोनों बनती किससे हैं? लावा से। जो आग्नेय चट्टानें होती हैं ये जमीन की बहुत गहराई में होंगी, बेसाल्ट चट्टानें जमीन के ऊपर आएंगी। क्लियर है? क्योंकि लावा जमीन के बाहर। आग्नेय चट्टानों में याद रखिएगा सिलिका का जो परसेंट है, आग्नेय चट्टानों में सिलिका का परसेंट जो रहेगा वो अधिक रहेगा और बेसाल्ट चट्टानों में सिलिका का परसेंट क्या रहेगा? कम रहेगा। सिलिका का परसेंट अधिक रहने के कारण ये क्या होती हैं? प्रवृत्ति में अम्लीय होती हैं और बेसाल्ट चट्टानों में सिलिका का परसेंट कम होने के कारण ये प्रवृत्ति में क्या रहती हैं? क्षारीय रहती हैं। एक एसिडिक रहता है, एक बेसिक रहता है। क्लियर है? अब ये जो आग्नेय चट्टानें होती हैं इनके अपक्षय अपरदन से एक नवीन चट्टान का उदय होता है जिसको कहा जाता है सेडिमेंट्री रॉक या फिर अवसादी चट्टानें। अवसादी क्या होता है? आप कोई भी चट्टान है उसके ऊपर में अलग अलग लेयरिंग जमते जाती है तो वो अवसाद, जैसे मान ले जाए ये चट्टान है इसके ऊपर में एक चींटी आके मर गया, उसके ऊपर में धीरे धीरे लेयरिंग होती गई और कई सौ सालों बाद ये ताप और दाब के कारण ये जो है वो कंक्रीट हो गया, तो वो जो चट्टान बनेगा जिसमें जीवाश्म पाए जाएंगे, ठीक है। पहले क्या था, वो आग्नेय चट्टान था, इग्नियस रॉक था, अब उसमें जीवाश्म मिल रहा है, इसलिए अब वो कौन सा रॉक हो गया? सेडिमेंट्री रॉक या फिर अवसादी चट्टानें। अब यही अवसादी चट्टानें या फिर आपकी आग्नेय चट्टानों को ताप और दाब मिलता रहे, अगर वो जमीन के अंदर है एक निश्चित ताप और दाब में, तो वो अपना रूप बदल लेती हैं, जिसको हम लोग कहते हैं मेटामॉर्फिक या रूपांतरित या कायांतरित चट्टानें, ठीक है। और वही चट्टानें, बाकी जितनी चट्टानें हैं वो जमीन के अंदर जाएंगी, माग्मा में टच होंगी या फिर विलीन हो जाएंगी और फिर से वॉल्केनिक इरप्शन के द्वारा बाहर निकलते हैं। तो ये प्रोसेस जो चलता है इसको कहा जाता है रॉक साइकिल। बेसिक है, इसको आप इंडियन ज्योग्राफी में मैं इसको और डिटेल में पढ़ाऊंगा क्योंकि हम लोग देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का भूगोल, तो उतना डिटेल में मैं नहीं जा रहा हूँ। चट्टानों का निर्माण, चट्टानों का निर्माण प्रायः दो प्रकार से होता है। एक तो आग्नेय चट्टानें जिनका निर्माण पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों के कारण होता है, और दूसरी वे चट्टानें जिनका निर्माण आग्नेय चट्टानों के रूपांतरित अपरदन व निक्षेपण से होता है, ठीक है। तो इसलिए चट्टानों को हम लोग तीन टाइप से बांट सकते हैं। चट्टानों का अगर वर्गीकरण करें तो कितने प्रकार के होंगे? आग्नेय चट्टानें जिसको इग्नियस रॉक कहा जाता है, अग्नि से उत्पन्न रॉक। आग्नेय जो है वो संस्कृत शब्द है, ठीक है, इंग्लिश में इग्नियस कहा जाता है। तो आग्नेय अर्थात अग्नि से, यानी कि लावा या माग्मा से उत्पन्न जो चट्टान है। दूसरा होता है अवसादी। अवसाद मतलब होता है जो अपशिष्ट पदार्थ उसमें आ जाते हैं, जैसे कोई भी जीवों के अस्म, जीवाश्म जो रहेंगे वो अवसादी चट्टानों में आएंगे। और तीसरा होता है मेटामॉर्फिक या जिसको रूपांतरित या कायांतरित कहा जाता है, मतलब अपने ताप और दाब के कारण अपने रूप को परिवर्तित कर लेना, अपने काया को बदल लेना, वही कायांतरित या रूपांतरित चट्टानें कहलाती हैं, ठीक है। इसी वर्गीकरण को थोड़ा सा और डिटेल में देखें तो आग्नेय चट्टानें दो टाइप की मिलती हैं आपको। एक होती है अंतर्भेदी आग्नेय चट्टानें, एक होती है बाह्य आग्नेय चट्टानें, ठीक है। अंतर्भेदी में एक होती है पाताली और दूसरी होती है मध्यवर्ती। मतलब ये डेप्थ की बात हो रही है, गहराई की। अंतर्भेदी आग्नेय चट्टानें जो है बहुत ज्यादा गहराई में होंगी, बाह्य आग्नेय चट्टानें बाहर आ जाएंगी, ठीक है, जिसको हम लोग बेसाल्ट चट्टान के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अंतर्भेदी में भी एक होगा पातालीय और दूसरा होगा मध्यवर्ती। पातालीय बहुत ज्यादा गहराई में मिलेंगे और मध्यवर्ती जो रहेंगे वो थोड़े कम गहराई में मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद अवसादी जो रहता है इसमें क्या होंगे, तो इसमें याद रखिएगा जीवों के जीवाश्म मिलेंगे। कायांतरित में ताप और दाब के कारण क्या होगा, उनका रूप बदल जाएगा। कायांतरित चट्टानें भी दो टाइप की होती हैं, एक होती है फोलिएटेड और दूसरी होती है नॉन फोलिएटेड, यानी कि पवित्र और अपवित्र। अब ये जितने प्रोसेस हैं इस प्रोसेस में हम लोग सिंपल से समझते हैं हमारे सबसे पहले चट्टान को। आएंगे छत्तीसगढ़ में भी आएंगे, पहले समझते हैं आग्नेय चट्टानें या इग्नियस रॉक होती क्या है, ठीक है। आग्नेय चट्टानों को ही प्राथमिक चट्टान कहा जाता है। आग्नेय शब्द लैटिन भाषा के इग्निस शब्द से लिया गया है, जिसका तात्पर्य अग्नि होता है। अगर इसकी परिभाषा की बात करें तो पृथ्वी के आंतरिक भाग में स्थित मैग्मा या जो लावा है, जब अपने ऊपरीगामी गति में ठंडा होकर ठोस बन जाता है तो आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। वॉल्केनिक इरप्शन होता है तो वो ऊपर ऊपर की ओर बढ़ना चाहता है लावा, और लावा बीच में क्या हो जाता है, ऊपर की ओर बढ़ते बढ़ते ठंडा हो जाता है। तो यहाँ पे जो फॉर्मेशन होगा, ये जो चट्टान होगी वो कौन सी होगी, आग्नेय चट्टान का निर्माण करेगा। इसके एग्जाम्पल में अगर देखें तो ग्रेनाइट, बेसाल्ट, ये सभी चट्टानें क्या है, आग्नेय चट्टानें। मैं आपको पहले ही बताया था बेसाल्ट भी आग्नेय चट्टान है, लेकिन उसमें सिलिका की मात्रा क्या रहती है, कम रहती है। आग्नेय चट्टानों की विशेषताओं की बात करें तो ये अत्यधिक क्या होते हैं, कठोर होते हैं, जिस कारण इनका अपक्षय धीमी गति से होता है। चूंकि इनका निर्माण लावा के शीतलन से होता है, इसलिए रवेदार, परतहीन, जीवाश्मविहीन तथा रंध्रहीन होती हैं, ठीक है। रवेदार मतलब आपका, आप जान सकते हैं जो ये है क्रिस्टल के फॉर्म में रहेगा। जैसे आपका रवा से सूजी का आप देखेंगे, सूजी देखते हैं, सूजी का हलवा अगर आप खाते हैं तो वो जो रवा रहता है वही रवेदार है, ठीक है। परतहीन मतलब लेयर नहीं रहता है इसमें, डायरेक्ट ये आता है और लावा जो है वो जम जाता है। जीवाश्म विहीन मतलब चूंकि धरती के अंदर है तो को, वहीं वहां कोई जीव जंतु आपको नहीं मिलते, इसलिए जीवाश्म की मात्रा यहाँ नहीं पाई जाती। आग्नेय चट्टानों में जीवाश्म का अभाव रहता है। नॉन पोरस रहता है, रंध्रहीन मतलब छोटे जो जो छेद रहते हैं वो भी इसमें नहीं रहते। छोटे छोटे छिद्र या रंध्र कब बनेंगे, जब वो हवा के संपर्क में आएगा। क्योंकि ये पृथ्वी के अंदर ही बन जा रहा है तो ये रंध्रहीन होता है, ठीक है। भौतिक अपक्षय ज्यादा प्रभावी होता है और यह अव्यवस्थित व विविध रंगों वाली होती है, ठीक है। आग्नेय चट्टानों का एग्जाम्पल भी मैं आगे दिखाऊंगा, इसमें आपको पता चलेगा कि इसका कोई फिक्स शेप या साइज या कलर नहीं होता। क्लियर है। दूसरा आता है आपका अवसादी चट्टान या सेडिमेंट्री रॉक जिसको कहा जाता है। पृथ्वी की सतह पर स्थित चट्टानों आग्नेय, अवसादी और कायांतरित के अनाच्छादन, अनाच्छादन से तात्पर्य है अपक्षय और अपरदन, ठीक है। अपक्षय अर्थात वेदरिंग, जैसे पानी गिरा, पानी गिरा तो जो पत्थर है उसमें पानी के कारण वो थोड़ा सा चूरा निकला और वो धीरे धीरे उसका क्या होगा, अपक्षय होगा। और अपरदन जो होगा इरोशन, ठीक है, वेदरिंग और इरोशन के कारण तथा जमाव के फलस्वरूप जो निर्मित परतदार चट्टान है वो क्या कहलाती है, अवसादी चट्टान कहलाती है। एग्जाम्पल में इसका देखें तो बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, कोयला, सेल, ये सब सैंडस्टोन, लाइमस्टोन, कोल्स, ये सब जितने भी हैं आपके क्या हैं, अवसादी चट्टानें हैं। याद रखिएगा कोयला भी अवसादी चट्टानों में आता है, लेयर बाय लेयर मिलता है। ठीक है, एक होता है लिथिफिकेशन। तो अवसाद से अवसादी चट्टान बनने की जो प्रक्रिया होती है वही कहलाती है शिलीभवन या फिर लिथिफिकेशन। और हमारे भूपटल पर लगभग 75% जो भाग है वो अवसादी चट्टानें वहां विस्तृत हैं, परंतु पृथ्वी के निर्माण में इसका योगदान कितना है तो मात्र 5% है। पृथ्वी में बेसिकली आपका सबसे ज्यादा क्या मिलेगा तो आपका मिलेगा आग्नेय प्रकार की चट्टानें जो अंदरूनी भाग में मिलेंगी, ठीक है, माग्मा में मिलेंगी। लेकिन भूपटल यानी कि आपका जो क्रस्ट है उसमें 75% किस प्रकार की चट्टानें हैं, अवसादी चट्टानें विस्तृत हैं। क्लियर है। इसकी विशेषताओं की बात करें तो परतदार निक्षेपण से इसका निर्माण होता है, इसमें जीवाश्म मिलता है, छिद्र होते हैं और जीवाश्म ईंधन भी पाया जाता है। जीवाश्म ईंधन मतलब जीवों के अश्म से जो ईंधन जैसे पेट्रोलियम है, कोयला है, नेचुरल गैस है, ये सभी क्या होते हैं, फॉसिल फ्यूल यहाँ पाए जाते हैं अवसादी चट्टानों में। ठीक है, ये मुलायम होते हैं जिस कारण अनाच्छादन की दर क्या हो जाती है इनकी, तीव्र होती है। इनमें समुद्री तरंगों के चिन्ह भी पाए जाते हैं, ये क्षैतिज रूप में पाए जाते हैं। हॉरिजॉन्टली लेयर बाय लेयर रहेगा, वर्टिकली लेयर बाय लेयर नहीं रहता, ये क्या रहता है, हॉरिजॉन्टली रहता है। ठीक है, बहुमूल्य खनिज जैसे कोयला, जीवाश्म ईंधन, ये सब भी इन्हीं अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। इसको थोड़ा सा मैं डायग्राम में आपको समझाना चाहूंगा, ध्यान दीजिएगा। मैं आपको फोकस कर रहा हूं माग्मा पे, यहाँ आप फोकस कीजिएगा। ये जो माग्मा है ये ज्वालामुखी के थ्रू ऊपर निकलने का प्रयास करेगा। क्योंकि आपका पृथ्वी क्या है, अंदर से गर्म है, तप्त लावा है, वो लावा क्या करेगा, छिद्र मिलेगा तो वो बाहर निकलने का प्रयास करेगा। इसी बीच क्या होगा, वो जब बाहर निकलेगा तो बीच में यहाँ कहीं वो क्या हो गया, जम गया, ठंडा होकर जम गया। और ये जो जमा हुआ जो पत्थर है वो क्या कहलाया, इग्नियस रॉक या फिर आग्नेय चट्टान। समझिएगा, आग्नेय चट्टान ये निर्माण हो गया। अब ये जो आग्नेय चट्टान है धीरे धीरे ऊपर आने का प्रयास करेगा। इसमें भी अलग अलग प्रकार में आपको बताया था, एक अंतर्भेदी था, ठीक है, और एक पातालीय था। इस टाइप का जो आग्नेय चट्टानों में प्रकार है तो मैं उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ। आग्नेय जो चट्टान है ये बाहर आने का प्रयास करेगा। सपोज वो बाहर आ गया यहाँ पे, धीरे धीरे अपलिफ्टिंग होते हुए, ठीक, इसका अपक्षय अपरदन होगा। अपक्षय अपरदन होगा तो वो क्या होगा, अपना जो प्रारंभिक रूप है उसको बदल के वो क्या करेगा, उसके साथ जीवाश्म भी आ जाएंगे और अवसाद के कारण वो क्या फॉर्म ले लेगा, सेडिमेंट्री या फिर अवसादी चट्टानों का। ठीक है, इन्हीं अवसादी चट्टानों को फिर से ताप और दाब में अगर रखते हैं, ठीक है, हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर में, तो वो किसमें अपना रूप वो क्या कर लेंगी, बदल लेंगी और बना लेंगी मेटामॉर्फिक या फिर रूपांतरित या कायांतरित चट्टानें।
ये जो प्रोसेस है ये चलते रहेगा। मेटामॉर्फिक रॉक जो है वो मेल्ट हो जाएगा, माग्मा फिर बन जाएगा, फिर इग्नियस, इस टाइप का ये साइकिल चलते रहेगा। तो आग्नेय चट्टानें आपको समझ आ गई, अवसादी चट्टानें आ गई। अब बात करते हैं मेटामॉर्फिक या फिर रूपांतरित या कायांतरित चट्टानें। ये इसके लिए बेसिक कंडीशन क्या है, तो उच्च दाब और ताप, ठीक है। उच्च ताप और दाब में आपके चाहे वो आग्नेय चट्टानें हो या अवसादी चट्टानें हो, वो रूपांतरित या कायांतरित हो जाती हैं। तो अगला है हमारा रूपांतरित चट्टान या फिर मेटामॉर्फिक रॉक। अत्यधिक ताप, दाब और रासायनिक क्रियाओं के परिणाम स्वरूप आग्नेय, अवसादी आदि चट्टानों की संरचना, संगठन और गुणधर्मों में परिवर्तन से ये निर्मित चट्टान है। इसके उदाहरण की अगर बात करें तो नीस, ग्रेफाइट, संगमरमर, ये सब क्या है, रूपांतरित चट्टान के एग्जाम्पल हैं। विशेषताओं की बात करें तो इसमें पैतृक चट्टानों के भौतिक एवं रासायनिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। अगर पैतृक कोई चट्टान है जो नॉन पोरस है अर्थात रंध्रहीन है तो ये पोरस हो सकता है, ये उसके भौतिक और रासायनिक गुण में परिवर्तन हो जाता है। किसके कारण? ताप और दाब के कारण। चट्टानों की कठोरता क्या होती है, इसमें सर्वाधिक होती है, रूपांतरित चट्टानें ज्यादा कठोर होती है, हाईएस्ट हार्डनेस एंड फर्मनेस, ठीक है। इसमें जो भी जीवाश्म रहेंगे वो क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। Fossils are destroyed in metamorphic rock due to which fossil are not found in them, इसलिए इसमें जीवाश्म का अभाव होता है। तो आपको तीन चट्टाने में बताया, आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित। तो अवसादी में ही क्या मिलेगा आपको, जीवाश्म मिलेगा, बाकी दोनों में जीवाश्म नहीं मिलेगा। कई रूपांतरित चट्टाने दानेदार, ठीक है, ग्रेनुलर होती हैं, जैसे क्वार्ट्ज तथा फेल्सपार, ये सब क्या है, दानेदार रूपांतरित चट्टान है, छोटे-छोटे दाने आपको दिखाई देंगे। हम लोग बेसिक चट्टानों का वर्गीकरण देखें। अब आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे, चट्टान का वर्गीकरण हम लोग किस तरह से पढ़ते हैं। ये तो भूगोल का हिस्सा था। अब इसमें छत्तीसगढ़ वाले पोर्शन में हम लोग जो चट्टान है उसको चार अलग-अलग महाकल्प में पढ़ते हैं। पहला होता है आद्य महाकल्प, दूसरा होता है पुराण महाकल्प, तीसरा होता है द्रविड़ियन महाकल्प और चौथा होता है आर्य महाकल्प। चार महाकल्प में चट्टानों का अध्ययन किया जाता है, याद रखिएगा। इसमें से जो द्रविड़ियन महाकल्प है, ये ध्यान रखिएगा, जो द्रविड़ियन महाकल्प है इसमें कोई भी प्रकार की चट्टानें छत्तीसगढ़ में नहीं पाई जाती, तो इसको हम लोग पढ़ते ही नहीं हैं। जो आद्य महाकल्प है इसे दो भागों में बांटा गया है, एक होता है आर्कियन क्रम की चट्टानें और दूसरी होती है धारवाड़ क्रम की चट्टानें। पुराण महाकल्प को भी दो भागों में बांटा गया है, पहला आता है कड़प्पा क्रम की चट्टानें और दूसरी आती है विंध्यन क्रम की चट्टानें। आर्य महाकल्प को दो भागों में बांटा गया है, गोंडवाना क्रम की चट्टानें और दक्कन ट्रैप चट्टानें, जिसको लमेटा भी कहा जाता है। अब इसमें याद रखिएगा जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं वो दो टाइप की होते हैं, एक होता है अपर विंध्यन और दूसरा होता है लोअर विंध्यन, ठीक है। सेम चीज आपके गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं वो तीन प्रकार की होती हैं, अपर गोंडवाना, मध्य गोंडवाना जिसको मिडिल गोंडवाना और तीसरा होता है लोअर गोंडवाना।
ठीक है, तो इस प्रकार से चट्टानों का अध्ययन छत्तीसगढ़ में किया जाएगा। हम लोग पहुँच जाते हैं सीधा हमारे मुद्दे में, छत्तीसगढ़ में चट्टानें। छत्तीसगढ़ में कुछ इस प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। ये चट्टानें ये हैं आपकी, ठीक है, जिसमें अलग-अलग नाम आपको मिलेंगे। सबसे पहले याद रखिएगा एक कोड ए के जी, आप ये याद रख लीजिएगा ए के जी डी वी एल ऐसा। अब ये क्या है मैं उसको भी बता दे रहा हूँ। ए स्टैंड करता है आर्कियन, के स्टैंड करता है कुड़प्पा और जी स्टैंड करता है क्या, गोंडवाना। डी है आपका धारवाड़, विंध्यन और लमेटा, दक्कन ट्रैप भी बोल सकते हैं या लमेटा भी बोल सकते हैं। तो तीन का परसेंट आपको फिक्स पहले से रट लेना है एकदम कंठस्थ, पचास, तीस और सत्रह। आर्कियन क्रम की चट्टानें छत्तीसगढ़ में कितने प्रतिशत भाग में पाई जाती हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखिएगा पचास परसेंट भाग में छत्तीसगढ़ में आर्कियन क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। पच्चीस से तीस प्रतिशत भाग में छत्तीसगढ़ में कुड़प्पा क्रम की चट्टानें और सत्रह प्रतिशत भाग में गोंडवाना क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। इसके अलावा धारवाड़ क्रम की चट्टानें लगभग पाँच प्रतिशत भाग में पाई जाती हैं, जो इसी का हिस्सा है, याद रखिएगा आर्कियन वाले क्षेत्र में ही पाई जाती हैं। तो अगर कभी पूछे तो इन दोनों में पाँच परसेंट है, लेकिन ये पचास परसेंट के अंदर ही ये पाँच परसेंट आता है। क्लियर है? चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा आर्कियन क्रम की चट्टानें। आर्कियन क्रम की चट्टानों का निर्माण तप्त लावा के ठंडा होने के फलस्वरूप हुआ है, जिसके कारण ये सर्वाधिक कठोर चट्टानें हैं। ये प्राचीनतम चट्टानें हैं, अर्थात इसे पृथ्वी की प्राचीनतम शैल समूह मानते हैं। इसका शाब्दिक अर्थ सर्वाधिक प्राचीन होता है। आर्कियन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है कभी आपको पूछे तो सर्वाधिक प्राचीन होता है। पृथ्वी का लगभग छियासी दशमलव सात प्रतिशत भाग का निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल यानी कि आर्कियन युग में हुआ है। हम लोग काल देखे थे आद्य महाकल्प, जिसको प्री कैम्ब्रियन एरा भी कहा जाता है। अत्यधिक रूपांतरण के कारण इनका मौलिक रूप नष्ट हो चुका है। साथ ही इसमें जीवाश्मों का क्या होता है, अभाव होता है। ये ध्यान में रखिएगा, आर्कियन क्रम की चट्टानों में कभी भी जीवाश्म नहीं पाया जाता। ये निस एवं शिष्ट प्रकार की चट्टानें हैं और लंबी अवधि के मौसमी क्षति के कारण अपना रूप जो है वो कायांतरित हो जाती हैं, इनका लंबी मौसमी क्षति के कारण। आर्कियन क्रम की जो चट्टानें हैं इनका विस्तार संपूर्ण छत्तीसगढ़ में है। प्राचीन छत्तीसगढ़ के धरातलीय बनावट में प्रमुख स्थान पर यह शैल समूह रखा जाता है और महानदी घाटी, जिसमें बेसिकली कोरबा बेसिन की सीमांत उच्च भूमि में इस शैल समूह का विस्तार सर्वाधिक है। इसके अलावा बस्तर पठार जो दंडकारण्य का अधिकांश भाग है वो आर्कियन शैल समूह के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में कुल मिलाकर इसका सर्वाधिक विस्तार है कितना परसेंट, पचास परसेंट। और एग्जाम में कईयों बार पूछा गया एज इट इज परसेंट सीधा पूछ लेता है, याद रखिएगा। इसके अपरदन से धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण होता है। पहला बना आपकी आर्कियन क्रम की चट्टानें, इसका जब आर्कियन क्रम की चट्टानों का अपक्षय अपरदन होगा तो क्या बनेंगे, धारवाड़ क्रम की चट्टानें बनेंगी।
अब इसके एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, आर्कियन क्रम की चट्टानों से हमको क्या-क्या प्राप्त होता है, तो याद रखिएगा इससे हमको ग्रेनाइट मिलती है, ठीक है, फेल्सपार मिलता है, क्वार्ट्ज मिलता है, अभ्रक और हार्नब्लेड। ये सभी जो खनिज हैं ये आपके आर्कियन क्रम की चट्टानों से हमें प्राप्त होते हैं, ग्रेनाइट, फेल्सपार, क्वार्ट्ज, अभ्रक और हार्नब्लेड। बात करें अगर छत्तीसगढ़ में आर्कियन क्रम की चट्टानों का क्षेत्र कौन सा है, तो आप ये देख पाएंगे ये वाला जो क्षेत्र है येलो कलर से जो डिफाइन किया गया है, यही क्षेत्र आर्कियन क्रम की चट्टानों का क्या है, क्षेत्र है। इस क्षेत्र में आपकी आर्कियन क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। तो जितने आपको खनिज वाले पोर्शन में अगर ग्रेनाइट, फेल्सपार, क्वार्ट्ज, अभ्रक, हार्नब्लेड या आर्कियन क्रम की चट्टानों में जो खनिज पाई जाती है वो इन्हीं येलो कलर से डिफाइन किए गए क्षेत्र के अंतर्गत पाई जाएगी। इस आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपक्षय और अपरदन से किस चट्टान का निर्माण होता है, तो अगला जो चट्टान है वो है हमारा धारवाड़ क्रम की चट्टान। याद रखिएगा धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपरदन के फलस्वरूप हुआ है। ये प्राचीनतम अवसादी चट्टानें हैं। अब ध्यान रखिएगा ये अपक्षय अपरदन हो गया है, अब धारवाड़ में क्या मिलेगा, अवसाद मिलेगा, लेकिन इसमें जीवाश्म नहीं पाया जाता, ये भी ध्यान रखिएगा, जीवाश्म नहीं है। प्री कैम्ब्रियन एरा है तो प्री कैम्ब्रियन एरा में आपके आद्य महाकल्प में दो ही हैं, आर्कियन और धारवाड़, दोनों में ही आपके जीवाश्म नहीं पाए जाते, लेकिन ये अवसादी हैं। अवसाद अर्थात एक के ऊपर एक लेयरिंग हुआ है, लेकिन जीवाश्म नहीं है। क्लियर है। अब जो धारवाड़ क्रम की चट्टानें हैं इसका नामकरण कैसे हुआ, तो सबसे पहला ये इस टाइप का जो चट्टान है वो कर्नाटक के धारवाड़ जिले में पहली बार देखा गया। ठीक है, तो कर्नाटक के धारवाड़ जिले में सर्वप्रथम इसकी प्राप्ति हुई, जिसके कारण इसका नाम क्या रख दिया गया, धारवाड़ पड़ा। इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल से ढाई करोड़ वर्ष पूर्व प्रोटोजोइक युग में हुआ था। अलग अलग एरा है, जैसे सिनोजोइक है, प्रोटोजोइक है, ठीक है, आपका जुरासिक एरा है, तो अलग अलग एरा जो थे उसमें से ये प्रोटोजोइक एरा जो चल रहा था प्री कैम्ब्रियन काल से लगभग ढाई करोड़ वर्ष पूर्व, तब आपके धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ था। ठीक है, और धार में याद रखिएगा एक वर्ड इसमें उठा लीजिएगा, धार। धार कौन सा चीज होता है, तो कोई भी धातु जो होता है, धा से धार और धा से धातु, तो जितने भी धात्विक खनिजें होंगी वो इसी क्रम की चट्टानों में मिलेंगी। धात्विक खनिज कहाँ मिलेंगी, धार। धार किसको क्या जाता है, तो धातु को क्या जाता है, जैसे लोहा है, कोरंडम, टीन, ये सभी चीजें धार करने वाली हैं। तो ये सभी धात्विक खनिज कहाँ मिलेंगे, धारवाड़ क्रम की चट्टानों में मिलेंगे। ठीक है, धारवाड़ क्रम की चट्टानों का फैलाव आर्कियन क्रम की चट्टानों के ऊपर पाया जाता है। और छत्तीसगढ़ में इसकी जो है तीन अलग अलग श्रृंखलाएं पाई जाती हैं। धारवाड़ क्रम की चट्टानों की छत्तीसगढ़ में कितनी श्रृंखला पाई जाती है, तीन श्रृंखला। पहली है चिल्फी घाटी श्रृंखला, दूसरी है सोनाखान सीरीज और तीसरी है लौह अयस्क सीरीज जो बस्तर संभाग वाले क्षेत्र में है।
धारवाड़ क्रम की चट्टानों से छत्तीसगढ़ में हमें लौह अयस्क, टीन अयस्क, कोरंडम, स्लेट और नीस जैसे खनिजों की प्राप्ति होती है। याद रखिएगा टीन के मैटर में छत्तीसगढ़ जो है वो इंडिया का हंड्रेड परसेंट टीन प्रोड्यूस करता है, ठीक है। और इसमें भी बेसिक आपके जब हम लोग खनिज देखेंगे उसमें उन खदानों के बारे में जहाँ से टनिज हमको टीन हमको प्राप्त होता है उसको देखेंगे। जो धारवाड़ क्रम की चट्टानें हैं इनको अगर map में हम लोग समझें तो आप देखेंगे ये जो आपको फेडेड दिखाई दे रहा है ये है आर्कियन क्रम की चट्टानें। इन्हीं के ऊपर ये आपके ग्रीन कलर में जो ब्लिंक हो रहे हैं ये आपके कौन से क्रम की चट्टानें हैं, धारवाड़ क्रम की चट्टानें। इन धारवाड़ क्रम की चट्टानों में जो सीरीज थी चिल्फी घाटी सीरीज, मुंगेली वाला जो क्षेत्र है ये है आपका, ठीक है, ये वाला क्षेत्र। इसके अलावा सोना खान सीरीज रायपुर संभाग में और लौह अयस्क सीरीज दुर्ग बस्तर वाला क्षेत्र। तो आप ये बोल सकते हैं कि ठीक है, ये जो सीरीज है ये चिल्फी घाटी सीरीज है, ये आपका सोना खान सीरीज है और ये दुर्ग बस्तर सीरीज है। इस टाइप से इसको तीन सीरीज में आप बांट सकते हैं। चलिए सीरीज का नाम भी हम लोग देख लेते हैं कौन कौन से वो में है। तो सबसे पहला है बैलाडीला, दूसरा जगदलपुर, तीसरा रावघाट, चौथा भानु प्रतापपुर, पांचवा दल्ली राजहरा, उसके अलावा है चिल्फी घाटी और सोना खान क्षेत्र और वाड्रफ नगर रामानुजगंज। इस प्रकार से ये जो बेसिक क्षेत्र हैं जहां धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाते हैं, जिनमें हमको लौह अयस्क की प्राप्ति होगी, टीन अयस्क, कोरंडम, स्लेट, नीस, इस प्रकार की जो खनिज है वो हमको प्राप्त होंगी कहाँ से, धारवाड़ क्रम की चट्टानों से। अब जो धारवाड़ क्रम की चट्टानें हैं इनका धीरे धीरे समय के साथ अपक्षय अपरदन होता है, तो एक नवीन क्रम की चट्टान बनती है जो है आपकी कुड़प्पा क्रम की चट्टानें। तो याद रखिएगा कुड़प्पा क्रम की चट्टानों का निर्माण धारवाड़ क्रम की चट्टानों के अपरदन के फलस्वरूप हुआ है। और यहाँ से हम लोग याद रखिएगा जो कुड़प्पा क्रम की चट्टानें हैं ये किस प्रकार की चट्टानें हैं, तो ये पुराण महाकल्प की चट्टानें हैं, अर्थात पुराण महाकल्प में आपके जीवाश्म क्या होंगे, पाए जाएंगे। तो ये अवसादी चट्टानें हैं जिसमें क्या पाया जाता है, जीवाश्म पाया जाता है। इसका नामकरण कुड़प्पा क्यों हुआ, तो पहले अभी वर्तमान का जो तेलंगाना है पहले आंध्र प्रदेश के नाम से जाना जाता था, तो कई बुक में आपको ये मिलेगा कि आंध्र प्रदेश के कुड़प्पा जिले में इसकी प्राप्ति सबसे पहले बार हुई थी, ठीक है, कोई गलत नहीं है, लेकिन अब अपडेट कर लीजिएगा, अभी वर्तमान में कुड़प्पा कहाँ है, तेलंगाना में। तेलंगाना के कुड़प्पा जिले में सर्वप्रथम इसकी प्राप्ति हुई, जिसके कारण इसका नाम कुड़प्पा पड़ा या कुड़प्पा या कड़प्पा, ठीक है। यह छत्तीसगढ़ का दूसरा सर्वाधिक विस्तृत शैल समूह है जो लगभग 25 से 30 परसेंट क्षेत्र में पाया जाता है। मैं आपको बताया था ए के जी, ठीक है, ए पचास परसेंट, के जो है कुड़प्पा तीस परसेंट और जी जो है सत्रह परसेंट, ये याद रख लीजिएगा बोल के स्टार्टिंग में ही बताया हूँ, ठीक है। तो कुड़प्पा क्रम की चट्टानें जो है वो कितना है, दूसरा सर्वाधिक विस्तृत शैल समूह है जो 25 से 30 परसेंट क्षेत्र में पाया जाता है। छत्तीसगढ़ में इसकी कुल तीन सीरीज पाई जाती हैं। एक है रायपुर सीरीज, रायपुर श्रृंखला जिसको बोल सकते हैं, जिसमें रायपुर, बलौदा बाजार, मुंगेली, बेमेतरा, ठीक है। चंद्रपुर सीरीज जो कांकेर से रायगढ़ तक फैला हुआ है, और तीसरा है बीजावर कुड़प्पा सीरीज जो बस्तर और कोंडागांव वाले क्षेत्र में है। कुड़प्पा क्रम की चट्टानों में बेसिकली हमको कौन कौन से खनिज मिलते हैं, तो याद रखिएगा इसमें हमको चूना पत्थर मिलेगा, डोलोमाइट मिलेगा, क्वार्ट्जाइट मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा बलुआ पत्थर, एस्बेस्टस और संगमरमर, ये सभी किस क्रम की चट्टानों में हमको प्राप्त होते हैं, तो कुड़प्पा क्रम की चट्टानों से हमको प्राप्त होते हैं। map में अगर देखें कुड़प्पा क्रम की चट्टानें कहाँ हैं छत्तीसगढ़ में, तो आप यहाँ देख पाएंगे ग्रीन वाला कौन सा है, आपकी धारवाड़ क्रम की चट्टानें हैं, और फेडेड है वो क्या है, आर्कियन क्रम की चट्टानें। अब ब्लू कलर में अगर हम लोग देखें तो ये वाला जो हिस्सा है आपको जो नीले रंग में दिखाई दे रहा है, ये है कुड़प्पा क्रम की चट्टानों का क्षेत्र। तीन अलग अलग सीरीज के देखे थे, कौन कौन सी सीरीज, एक था आपका रायपुर सीरीज, दूसरा था चंद्रपुर सीरीज और तीसरा था आपका बीजापुर कुड़प्पा सीरीज। ये है आपका रायपुर सीरीज, ये चंद्रपुर कांकेर सीरीज और ये बीजापुर कुड़प्पा सीरीज। तीन अलग अलग सीरीज हैं, पहला, दूसरा और ये तीसरा सीरीज। क्लियर है? चलिए, जो कुड़प्पा क्रम की चट्टानें हैं उनके अपक्षय अपरदन के बाद एक नवीन चट्टान का उदय होता है और वो चट्टान है विंध्यन क्रम की चट्टानें। याद रखिएगा ये चट्टानें एक दूसरे से ही बनते आ रही हैं। सबसे पहले आर्कियन क्रम की चट्टानें बनेंगी मागमा से, आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपक्षय अपरदन से बनेंगी धारवाड़ क्रम की चट्टानें। धारवाड़ क्रम की चट्टानों के अपक्षय अपरदन से निर्माण होगा कुड़प्पा क्रम की चट्टानें, और कुड़प्पा क्रम की चट्टानों के अपक्षय अपरदन से क्या होगा, विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण होगा। चूंकि कुड़प्पा क्रम की चट्टानें क्या है, अवसादी चट्टानें हैं, जीवाश्म उसमें पाई जाते हैं, तो विंध्यन क्रम की चट्टानें भी अवसादी चट्टानें होंगी जिसमें भी क्या पाया जाएगा, जीवाश्म पाया जाता है। ठीक है, अब जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं, सर्वप्रथम इसकी प्राप्ति मध्य प्रदेश के विंध्याचल पर्वत में हुई थी। ठीक है, जिसके कारण इसको इसका नाम क्या पड़ गया, विंध्यन क्रम की चट्टानें। विंध्याचल पर्वत में पहली बार इस टाइप की चट्टान दिखी तो इसके कारण इसका नाम रख दिया गया विंध्यन क्रम की चट्टानें। अब ये जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं बेसिकली दो टाइप की होती हैं, एक होती है अपर विंध्यन और दूसरी होती है लोअर विंध्यन। जो अपर विंध्यन है ये छत्तीसगढ़ में प्राप्त नहीं होता, ये दिमाग में याद रख लीजिएगा। हमारे यहाँ जो प्राप्त होता है वो लोअर विंध्यन है। ठीक है, वो भी छत्तीसगढ़ के मैदान मैदान में कुछ हिस्सों में ही प्राप्त होता है, जिसमें हमको बेसिकली किस प्रकार के खनिज मिलते हैं, तो चूना पत्थर और बलुआ पत्थर, ये दोनों हमारे छत्तीसगढ़ में विंध्यन क्रम के लोअर विंध्यन क्रम की चट्टानों के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, जो छत्तीसगढ़ के कुछ मैदानी हिस्सों में बेसिकली अगर देखा जाए तो आपका जो रायपुर संभाग है उस वाले क्षेत्र में पाया जाता है। और ये चूना पत्थर जो है हमारे सीमेंट ग्रेड के हैं। कौन से ग्रेड के हैं?
सीमेंट ग्रेड वाले हैं। इसलिए इस वाले क्षेत्र में आप देखेंगे तो सीमेंट उद्योग बहुतायत मात्रा में आपको मिलेंगे बलौदा बाजार, रायपुर वाले क्षेत्र में। क्लियर है? अब धीरे धीरे क्या हुआ, जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं इनका भी अपक्षय और अपरदन होना प्रारंभ हो गया। तो जब विंध्यन क्रम की चट्टानों का अपक्षय अपरदन होगा तो एक नवीन क्रम की चट्टान का निर्माण होगा जिसे कहा जाएगा गोंडवाना क्रम की चट्टानें। तो अगला हमारा कौन सा है? गोंडवाना क्रम की चट्टानें। गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण विंध्यन क्रम की चट्टानों के अपरदन के फलस्वरूप हुआ है। ये परतदार अवसादी चट्टानें हैं जो नदियों द्वारा बहा कर लाए गए अवसादों से निर्मित हुई हैं, जिनमें सर्वाधिक जीवाश्म, जिसमें जीव जंतु, वनस्पति के अवशेष ये सब पाए जाते हैं। और गोंडवाना क्रम की चट्टानें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ए के जी, ये जी जो है ये सत्रह परसेंट है। जी से क्या है? गोंडवाना, ठीक है। तो गोंडवाना कितना प्रतिशत क्षेत्र में मिलता है छत्तीसगढ़ में? सत्रह प्रतिशत क्षेत्र में मिलता है। अब इसकी जो प्राप्ति हुई थी आपको पता होगा मध्य प्रदेश में ही एक जगह है गोंडवाना, ठीक है। तो मध्य प्रदेश के गोंडवाना वाले क्षेत्र में इसकी प्राप्ति सर्वप्रथम हुई थी, उसके कारण इसका नाम क्या रख दिया गया? गोंडवाना पड़ गया, गोंडवाना क्रम की चट्टानें। गोंडवाना क्रम की चट्टानें बेसिकली तीन प्रकार की होती हैं। एक है अपर गोंडवाना, दूसरा है मिडिल गोंडवाना और तीसरा है लोअर गोंडवाना। उत्तरी गोंडवाना, मध्य गोंडवाना और दक्षिणी या फिर निम्न गोंडवाना, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में याद रखिएगा मध्य गोंडवाना जो है ये बहुत कम मात्रा में है, एकदम निग्लिजिबल मात्रा में पाया जाता है। बेसिकली हमारे यहाँ पाया जाता है अपर गोंडवाना और लोअर गोंडवाना। अपर गोंडवाना में कौन कौन से क्षेत्र आते हैं तो याद रखिएगा भरतपुर, जनकपुर, मनेन्द्रगढ़, बैकुंठपुर, सूरजपुर तहसील, ये सब में हमारा अपर गोंडवाना है, ठीक है। मध्य गोंडवाना की अगर मैं बात करूं तो छत्तीसगढ़ में अधिक विकास नहीं है, किंतु महानदी घाटी के कुछ क्षेत्रों में ये पाया जाता है। और लोअर गोंडवाना की हम लोग अगर बात करें तो सरगुजा, कटघोरा, कोरबा, खरसिया, धर्मजयगढ़, रायगढ़ एवं मान नदी घाटी में लोअर गोंडवाना की चट्टानें पाई जाती हैं। अब ये गोंडवाना क्रम की चट्टानें आर्थिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। क्यों महत्वपूर्ण होती हैं? तो याद रखिएगा जितने भी आपके खनिज हैं, ठीक है, जो आपके जैविक खनिज आप बोल सकते हैं, ठीक है, जो फ्यूल्स हैं, फॉसिल फ्यूल्स, जिसमें पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है, कोयला है, ये सभी आपके गोंडवाना क्रम की चट्टानों के अंतर्गत पाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ में इसके दो अलग अलग वैरायटी हैं। मैं उसको अगर map में हम लोग देखें तो एक है आपका क्या, ये ऊपरी गोंडवाना है या अपर गोंडवाना, और ये आपका क्षेत्र जो है निचली गोंडवाना या फिर लोअर गोंडवाना का क्षेत्र है। और महानदी घाटी का जो ये वाला क्षेत्र है, इस वाले क्षेत्र में आपकी कुछ मध्य गोंडवाना क्रम की चट्टानें भी मिलती हैं, जिसमें बेसिकली आपको क्या-क्या मिलते हैं तो पेट्रोलियम, नेचुरल गैस और कोयला। छत्तीसगढ़ वाले गोंडवाना क्रम की चट्टानों में सर्वाधिक कोयले की प्राप्ति होती है। बाकी जो आपके पेट्रोलियम है या नेचुरल गैस है उनकी प्राप्ति कम मात्रा में होगी, लेकिन बेसिकली क्या मिलता है तो यहाँ की गोंडवाना क्रम की चट्टानों में कोयला प्राप्त होता है। गोंडवाना क्रम की चट्टानों के बाद अगला जो है वो है दक्कन ट्रैप या बेसाल्ट चट्टानें, जिसको लमेटा की चट्टान भी कहा जाता है। तो इनका निर्माण ज्वालामुखी से निकलने निकले बेसाल्ट युक्त लावा के जमने से हुआ है। मैं आपको अभी पहले स्टार्टिंग में बताया, अगर इसमें सिलिका की मात्रा 60 परसेंट से कम होती है तो वो लावा क्या बन जाता है, बाहर आकर बेसाल्ट हो जाता है। और बेसाल्ट युक्त लावा के जमने से किसका निर्माण हुआ है, दक्कन ट्रैप या फिर लमेटा। इसको ट्रैप कहने का कारण यह है कि लावा के प्रवाह के फलस्वरूप सीढ़ीनुमा स्थलाकृति का विकास होता है। सीढ़ीनुमा स्थलाकृति मतलब इस टाइप का, ये लावा जो है यहाँ से निकला तो ये लेयर बाय लेयर ऐसे सीढ़ी बनाते हुए चला गया, इसके कारण इसको क्या कहा गया, ट्रैप कहा जाता है, दक्कन ट्रैप। ठीक है, इन चट्टानों के अपक्षय से काली मिट्टी का क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। इसका विस्तार मुख्य रूप से जशपुर, कबीरधाम, सरगुजा, कोरबा आदि क्षेत्रों में है। इसमें एक चीज याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ के पाट प्रदेश में जो भी दक्कन ट्रैप या फिर लमेटा चट्टानें विद्यमान हैं वो लैटेराइट शैल समूह के रूप में कायांतरित हो चुकी हैं, इसका निक्षालन हो चुका है। लीचिंग का जो प्रोसेस होता है वो होने के कारण जो आपकी बेसाल्ट चट्टानें हैं वो काली मिट्टी में परिवर्तित ना होकर लैटेराइट या फिर लमेटा मिट्टी में परिवर्तित हो गई हैं। और लमेटा का अर्थ याद रखिएगा, लमेटा का अर्थ होता है ईंट। लमेटा का अर्थ क्या होता है, ईंट। तो ये जो चट्टान है ये ईंट के समान हो जाती है, इसके कारण इसमें ईंट बनाना पॉसिबल है ना, याद रखिएगा। लमेटा चट्टान या लेटराइट मिट्टी से ईंट बनाया जा सकता है, इसलिए जो लमेटा की चट्टान है या दक्कन ट्रैप है इसको लेटराइट शैल समूह में भी हम लोग क्या ले लेते हैं, मान लेते हैं। ठीक है, इसमें मुख्य रूप से कौन सी खनिज मिलती है दक्कन ट्रैप में, तो बॉक्साइट जो है ये इसका मुख्य खनिज है। आप देख पाएंगे तो ये लेटराइट टाइप का ही आपको दिखाई देगा। इसके अगर क्षेत्र की बात करें तो इसको मैं येलो कलर से डिफाइन किया हूं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो दो क्षेत्र आपको दिखाई दे रहे हैं, ये वाला क्षेत्र और यहाँ, इन दोनों में बेसिकली आपको दक्कन ट्रैप या लमेटा की चट्टानें मिलेंगी, जहां प्रोबेबिलिटी है कि आपको काली मिट्टी मिले या फिर लैटेराइट मिट्टी मिले। तो इस प्रकार से हम लोगों ने छत्तीसगढ़ में पाए जाने वाले इन्हीं सब चट्टानों के बारे में अध्ययन किया, जिसमें आर्कियन क्रम की चट्टानें इस कलर में हैं, धारवाड़ क्रम की चट्टानों का हम लोग क्षेत्र देखे, इसके बाद कुड़प्पा क्रम की चट्टानें, और जो चीज़ मैं आपको पहले ही बताया, आर्कियन क्रम की चट्टानों का निर्माण किससे होगा, तो मैग्मा से होगा, लावा से होगा। इसके बाद आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपक्षय अपरदन से धारवाड़ क्रम की चट्टानें बनेंगी, धारवाड़ क्रम की चट्टानों के अपक्षय अपरदन से कुड़प्पा क्रम की चट्टानें बनेंगी, कुड़प्पा क्रम की चट्टानों के अपक्षय अपरदन से विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण होगा, और विंध्यन क्रम की चट्टानों के अपक्षय अपरदन से गोंडवाना क्रम की चट्टानों का। इसमें भी दो प्रकार होते हैं, एक होता है अपर गोंडवाना और दूसरा होता है लोअर गोंडवाना।
एक होता है मध्य गोंडवाना भी, ठीक है। तो ये विंध्यन क्रम की चट्टानों से आपके गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण होगा और साथ ही जो आर्कियन क्रम की चट्टानें हैं अगर वो बाहर आ जाती हैं तो वो बेसाल्ट के रूप में जम जाती हैं, तो उस बेसाल्ट चट्टानों से हमको दक्कन ट्रैप या लमिटा की चट्टान प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से छत्तीसगढ़ की जो भूगर्भिक संरचना है उसके बारे में हम लोगों ने चट्टानों का अध्ययन किया। आशा है कि ये चीज़ आपको समझ आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।